हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो हमने लास्ट क्लास में मेमोरी के बारे में बात की थी। मेमोरी के बारे में बात की थी तो मेमोरी में हम क्या बता रहे थे कि मेमोरी में हम अपने डेटा को स्टोर करते हैं। फिर हमने बात करी थी कि मेमोरी हमारी किस चीज़ से बनी होती है, बहुत सारे सेल्स से मिलके बनी होती है। तो मेमोरी के अंदर हमारा क्या होता है, सेल्स होते हैं। अब हर सेल के अंदर हमारा डेटा जाता है। इतनी बात हमने मेमोरी के बारे में उसकी बेसिक जानकारी ले ली थी। अब हमने कहा था कि जो मेमोरी है, हमने मेमोरी को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया। एक हमने बात करी कैशे मेमोरी की, एक हमने बात करी थी यहाँ पर कैशे मेमोरी की, दूसरी बात करी थी हमने प्राइमरी मेमोरी की, ठीक है, प्राइमरी मेमोरी की, और तीसरी कही थी हमने सेकेंडरी मेमोरी। अब जो प्राइमरी मेमोरी थी उसी को हमने मेन मेमोरी भी कहा था और उसका नाम क्या है हमारा, रैम। इतनी बात क्लियर है। अब हमने जो कैशे की बात की थी तो वो कैशे क्या था हमारी, कैशे के बारे में हमने पढ़ा था। तो कैशे में हमने देखा था कि कैशे को हमने कितने उसमें डिवाइड करा है, एल वन, एल टू और एल थ्री के अंदर, ठीक है। अब ये एल वन से क्या मतलब था हमारा, <coughs> एल वन से मतलब था लेवल वन, एल टू से मतलब था लेवल टू, एल थ्री से मतलब था लेवल थ्री। अब कैशे मेमोरी हमने किससे फास्ट बताई थी? कैशे मेमोरी हमने बताई थी प्राइमरी मेमोरी से भी ज़्यादा फास्ट होती है। जो कैशे मेमोरी होती है उसकी साइज़ हमारी छोटी होती है, किसके कंपैरिजन में? प्राइमरी मेमोरी के कंपैरिजन में। कैशे मेमोरी हमारी कॉस्टली होती है, किसके कंपैरिजन में? प्राइमरी मेमोरी के कंपैरिजन में। इतनी बात हमने कैशे मेमोरी के बारे में की थी। एल वन मेमोरी की बात जब हमने की थी तो एल वन मेमोरी में हमने क्या देखा था कि जो एल वन कैशे होती है हमारी वो क्या होती है, हर किसी के लिए, हर कोर के लिए सेपरेट होती है। यानी कि अगर आपके कंप्यूटर के अंदर जो माइक्रो प्रोसेसर लगा हुआ है, अगर उसके अंदर दो कोर्स हैं तो हर कोर के लिए अलग-अलग एल वन कैशे अवेलेबल होगी। लेकिन एल टू के मामले में एल टू हमारी केवल और के हर किसी के लिए अलग भी हो सकती है और सबके लिए शेयर्ड भी हो सकती है, यानी कि उनके बीच में उसकी शेयरिंग भी पॉसिबल है। एल थ्री में भी यही कॉन्सेप्ट था, या तो वो सेपरेट भी हो सकती है या फिर वो सबके लिए शेयरेबल भी हो सकती है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर अगर हमारे पास एक कोर ये है, एक कोर ये है, तो इसके लिए एल टू कैशे अलग भी बनाई जा सकती है, इसके लिए भी अलग से एल टू कैशे मेमोरी मिल सकती है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एल टू एक अलग सेपरेट जगह रख दी और उनको लिंक कर दिया यहाँ पर। इतनी बात क्लियर है। अब जो एल वन मेमोरी थी हमारी उसकी साइज छोटी थी क्योंकि वो ज़्यादा कॉस्टली होती है। फिर उसके बाद करते हैं तो एल टू आती है और उसके बाद हम देखते हैं तो एल थ्री आती है। अब जो एल वन मेमोरी है हमारी वो सबसे फास्टेस्ट मेमोरी कहलाती है इन कंपैरिजन एल एल वन, एल टू और एल थ्री के अंदर। फिर उसके बाद हमने करी थी प्राइमरी मेमोरी के बाद। तो जो प्राइमरी मेमोरी हमारी है हम उसको दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड करते हैं। अब जो दो पार्ट्स हैं प्राइमरी मेमोरी के वो कौन-कौन से थे? एक को हमने कहा रैम और एक को हमने कहा रोम। तो ये दोनों ही मेमोरी हमारी क्या होती हैं? प्राइमरी मेमोरीज होती हैं। अब मुझे एक बात बताओ कि आपने टेलीविज़न, ठीक है, जितने भी स्मार्ट टीवीज़ आ रहे हैं, वॉशिंग मशीन आ रही है या फिर हमारे रेफ्रिजरेटर्स आ रहे हैं, इनके अंदर आपने अपनी ये सारी की सारी चीज़ें देखी होंगी कि उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स रहते हैं। आपने बटन दबाया वो स्टार्ट हो गई, उसके बाद आपने देखा कि दूसरा बटन दबाते हो तो उसके अंदर टाइमर सेट हो जाता है। अब ये जो पंद्रह मिनट लिखा है मैंने, तो ये उसके अंदर कहीं ना कहीं कोई प्रोग्राम चल रहा होगा, तभी तो वो पंद्रह मिनट तक काम करेगी कि वो पंद्रह तक काउंट कर रही है। इसका मतलब क्या है, उसके लिए एक प्रोग्राम लिखा गया है। तो उस प्रोग्राम को कहाँ पे स्टोर किया गया होगा? उस प्रोग्राम को हमने स्टोर किया है किसके अंदर? रोम के अंदर। अब रोम की फुल फॉर्म की बात करते हैं तो रोम की फुल फॉर्म होती है read only memory. Read only का मतलब क्या हुआ? इसको केवल और केवल रीड किया जा सकता है, यानी कि इसके अंदर एडिट नहीं कर सकते, इसके अंदर हम अपनी तरफ से कुछ लिख नहीं सकते, ठीक है, यूजर जो है वो लिख नहीं सकता, केवल उसको यूज कर सकता है। अब इसको इंस्टॉल करके कौन देता है? तो इस रोम को जो भी मैन्युफैक्चरर होता है वो इंस्टॉल करके देता है। अब आपके पास कंप्यूटर है, अब इस कंप्यूटर के अंदर हम क्या यूज़ कर रहे हैं? रैम यूज़ कर रहे हैं। रैम की फुल फॉर्म की बात करें तो रैम की फुल फॉर्म होती है हमारी रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होती है? रैंडम एक्सेस और मेमोरी। अब ये जो मेमोरी होती है ना, ये होती है हमारी वॉलेटाइल, ठीक है, और जो रोम है वो हमारी नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है कि अगर लाइट भी चली गई तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर जितना भी डेटा कंपनी ने सेव करके दिया था वो डिलीट हो जाए। अगर ऐसा होता कि रोम जो है हमारी वॉलेटाइल मेमोरी होती तो उसमें हमारे को क्या दिक्कत आती कि अगर आपने अपनी वॉशिंग मशीन को या फ्रिज को किसी को भी चलाया तो आपको प्रॉब्लम क्या आएगी? भैया आपने चला के छोड़ दिया और बाई चांस लाइट चली गई तो आपका सारा डेटा करप्ट हो जाएगा। इसका मतलब कि आपकी पास इतनी कॉम्प्लिकेशंस आ जाएंगी कि आपकी जब भी लाइट जाएगी तो आपको उसको क्या करना पड़ेगा, कंपनी को कॉल करना पड़ेगा और उसके बाद उसके अंदर दोबारा से प्रोग्राम इंस्टॉल करवाना पड़ेगा। क्या ऐसा कभी हुआ है? इस वजह से हमने रोम को क्या कहा है, रोम को हमने कहा है नॉन वॉलेटाइल। रोम हमारी क्या है? नॉन वॉलेटाइल, ये अनइरेजेबल है, वॉलेटाइल।
जबकि हमारी रैम जो होती है वो होती है हमारी वॉलेटाइल। वॉलेटाइल का मतलब ये, जब तक इसको इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, जब तक इसको करंट मिल रहा है, तब तक ये अपने अंदर डेटा को संभाल के रखती है। लेकिन जैसे ही करंट गया तो डेटा भी हमारा क्या हो जाएगा, डेटा भी हमारा चला जाएगा। क्या हो जाएगा, डेटा भी हमारा चला जाएगा। तो इतनी बात हमने प्राइमरी मेमोरी और कैशे मेमोरी की कर ली थी। फिर उसके बाद देखा था कि प्राइमरी मेमोरी जो है वो कम फास्ट होती है किसके कंपैरिजन में, कैशे मेमोरी के। और, और जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो फास्ट किसके मुकाबले होती है, तो वो होती है हमारी किसके मुकाबले, सेकेंडरी मेमोरी के। तो अब आज के टॉपिक में हम बात करेंगे सेकेंडरी मेमोरी के बारे में। अब ये जो सेकेंडरी मेमोरी होती है इसके बारे में आप सबको पता है कि सेकेंडरी मेमोरी किसे कहते हैं। देखो ये लिखा हुआ हार्ड डिस्क। अब जो ये हार्ड डिस्क है ये हमारी क्या है, सेकेंडरी मेमोरी। अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। This type of memory is also known as external memory. इस टाइप की मेमोरी को हम क्या कह देते हैं, एक्सटर्नल मेमोरी भी कह देते हैं, या फिर ऑक्सिलरी स्टोरेज भी कह देते हैं, या फिर इसको नॉन वॉलेटाइल मेमोरी भी कहते हैं। तो इसके कितने नाम हो गए सेकेंडरी मेमोरी के? सेकेंडरी मेमोरी को हम एक्सटर्नल मेमोरी भी कह सकते हैं, ऑक्सिलरी मेमोरी भी कह सकते हैं और नॉन वॉलेटाइल भी कह सकते हैं। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है कि जो सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है, तो इससे तो आप बता दोगे कि सेकेंडरी मेमोरी किसे कहते हैं, लेकिन आपसे एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा गया कि ऑक्सिलरी मेमोरी हमारी वॉलेटाइल होती है या नॉन वॉलेटाइल होती है, या मुझे ऑक्सिलरी स्टोरेज जो होता है उसके कुछ एग्जाम्पल्स दो। तो अब आपको डाउट क्रिएट होगा कि हमने सेकेंडरी मेमोरी पढ़ी थी, प्राइमरी मेमोरी पढ़ी थी, कैशे पढ़े थे, रजिस्टर्स पढ़े थे, लेकिन हमने ऑक्सिलरी का मतलब तो पढ़ा ही नहीं। अब ऑक्सिलरी का अगर मतलब देखा जाए तो यह ऑक्सिलरी वर्ड का मतलब होता है हेल्प, ठीक है, जो बाहर से हम करते हैं। अब ये तो सेकेंडरी स्टोरेज है, ठीक है, तो इसका काम क्या है, डेटा को स्टोर करना। ये एक हेल्प ही तो कर रही है डेटा को स्टोर करने का, ठीक है। तो ऑक्सिलरी का मतलब होता है हेल्प, या फिर हम इसको कह देते हैं aid, A I D, aid. आपने देखा होगा आपके सिस्टम्स के अंदर, आजकल म्यूजिक सिस्टम्स के अंदर आप ऑक्स केबल यूज करते हो, तो वो ऑक्स केबल किसकी शॉर्ट फॉर्म है, इस ऑक्सिलरी की ही शॉर्ट फॉर्म होती है। वो किसकी शॉर्ट फॉर्म होती है, वो इस ऑक्सिलरी की ही शॉर्ट फॉर्म होती है। अब जो हमारी सेकेंडरी मेमोरी होती है वो हमारी स्लोअर होती है, यानी कि धीमी होती है, किसके कंपैरिजन में, मेन मेमोरी के। These are used for storing data. इनका काम किसके यूज में किया जाता है, तो डेटा को स्टोर करने के लिए या फिर इंफॉर्मेशन को। और ये किस टाइप से उस डेटा को और उस इंस्ट्रक्शन को स्टोर करती है, तो ये भैया करती है परमानेंटली। अगर आपकी बिजली पानी सब बंद हो गए तो भी इसके अंदर डेटा पड़ा रहेगा।
अगर आपका बिजली पानी सब बंद हो गया, कंप्यूटर चला रहे थे, लाइट एकदम से चली गई, तो ये थोड़ी ना होता है कि आपने जो मूवी डाउनलोड करके अपनी डी ड्राइव ई ड्राइव के अंदर रखी थी वो भी उड़ जाएगी। उड़ती नहीं है ना, करप्ट नहीं होती है। इसका मतलब कि जो सेकेंडरी मेमोरी है उसके अंदर हमारा डेटा परमानेंटली स्टोर होता है, जबकि प्राइमरी मेमोरी के अंदर परमानेंटली स्टोर नहीं होता। क्वेश्चन बाकायदा पूछा जाता है एग्जाम के अंदर प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी के बीच में कंपैरिजन का, कि या तो आपसे पूछ लेगा प्राइमरी मेमोरी वॉलेटाइल है या नॉन वॉलेटाइल है, तो आपको बताना पड़ेगा, या आपसे पूछ लेंगे कि वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी होती है या नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी होती है। अब सीपीयू क्या करता है, CPU directly does not access these memory. अब सीपीयू देखो, हमने पहले भी बात करी थी कि जो सीपीयू जो होता है वो इस टाइप की सेकेंडरी मेमोरी को कभी भी डायरेक्ट एक्सेस नहीं करता। इस मेमोरी को एक्सेस करने के लिए वो क्या करता है, इनपुट आउटपुट रूटीन्स का यूज़ करता है। किसका यूज़ करता है? इनपुट आउटपुट रूटीन्स का। अगर सीपीयू इस सेकेंडरी मेमोरी को <coughs> डायरेक्ट एक्सेस करने लग गया ना भैया, तो उसको कई जन्म लग जाते हैं किसी भी काम को करने के लिए, क्योंकि ये मेमोरी होती है हमारी धीरे, ठीक है, और सीपीयू के पास होती है बहुत तेज रफ्तार वाली गाड़ी, तो उसको तो चाहिए ऐसे आदमी जो फटाफट उसके अंदर बैठें और काम पर निकल जाएं। The contents of the secondary memory are first transferred. अब जो भी कंटेंट होगा सेकेंडरी मेमोरी का वो कहाँ पे ट्रांसफर किया जाता है? पहले पहले तो किया जाता है मेन मेमोरी के अंदर, और उस मेन मेमोरी को हम क्या कहते हैं, रैम। और उसके बाद ये डेटा हमारा कहाँ चला जाता है, सीपीयू के पास। तो सीपीयू हमारा डेटा किससे लेता है, या तो कैशे से लेता है या फिर मेन मेमोरी से लेता है। इतनी बात सबको क्लियर है। अब <coughs> जो हार्ड डिस्क है हमारी वो क्या है, सेकेंडरी मेमोरी है। ये किस टाइप की होती है, आपने देखा हो तो ये होती है रिजिड मैग्नेटिक डिस्क, ठीक है, ये एक मैग्नेटिक डिस्क होती है that is use to store data. इसका काम क्या होता है, डेटा को स्टोर करना। और ये डेटा को किस तरीके से स्टोर करती है, परमानेंटली स्टोर करती है डेटा को, ठीक है। क्लियर है हार्ड डिस्क के बारे में। तो ये कैसी दिखाई देती है, ये हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देती है। आगे बढ़ें तो the hard disk is also known as hard drive. इसको डिस्क की जगह ड्राइव भी कह सकते हैं। ये रिजिड मैग्नेटिक डिस्क होती है, स्टोर करती है डेटा को permanently, non volatile storage device है, ड्राइव यूनिट के अंदर होती है, मदरबोर्ड के ऊपर कंप्राइजेस, और ठीक है, इसके अंदर और कुछ आपको देखने की जरूरत नहीं है। फिर बात करते हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव। अब ये सॉलिड स्टेट ड्राइव क्या बीमारी है? तो भैया जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी तो हमारे पास जो प्रॉब्लम थी कि हार्ड डिस्क जो है हमारी, ये हार्ड डिस्क है, ये जो हार्ड डिस्क है तो इस हार्ड डिस्क के अंदर H A R D hard और डी I S के डिस्क, ठीक है। तो जो हार्ड डिस्क है हमारी, इस हार्ड डिस्क की स्पीड थी कम, इसकी स्पीड थी कम, और हमें ऐसा स्टोरेज डिवाइस चाहिए था जो थोड़ा सा मेन मेमोरी के कंपैरिजन में स्ट्रोंग हो। तो मेन मेमोरी अगर हम देखो, अगर इसके अंदर एक डिफरेंस देखने की अगर जर्नली देखें तो देखो होता क्या है, यहाँ पर जितनी भी फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं हम, वो करते हैं एम एच जेड के अंदर, मेगा हर्ट्ज के अंदर। अब जो आपकी रैम्स आती है ना, वो आपकी छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज पे भी काम करती हैं। तो ये छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज पे रैम जो काम करेगी, यानी कि ये उसकी काम करने की क्षमता है। आती हैं दूसरी रैम्स जो बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज पे भी काम करती है। इसका मतलब कि ये बत्तीस सौ आदमियों का काम कर रही हैं और ये कितने आदमियों का काम कर रही है, छब्बीस सौ छियासठ का। अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर ये बत्तीस सौ बिट का डेटा एक बार में ट्रांसफ़र कर सकती है, तो ये कितना कर पाएगी, ये छब्बीस सौ छियासठ बिट ही कर पाएगी। आगे चले, आगे देखा तो छत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज की भी हमारी रैम आती हैं और चार हज़ार मेगा हर्ट्ज की भी। अब ये डिसाइड आपको करना होता है कॉस्ट को देखकर कि आपके पास, आपकी जेब में कितने रुपए हैं। जितने ज़्यादा रुपए उतनी ज़्यादा मेगा हर्ट्ज की आप रैम लेकर आओगे और अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल करोगे। तो हमारे पास रैम के अंदर तो ऑप्शंस थे कि भैया मेरे पास अगर आठ हज़ार रुपये हैं तो मैं ये कितनी आठ जी बी की रैम ये ले सकता हूँ, लेकिन अगर मेरे पास जेब में केवल पाँच हज़ार रुपये हैं तो मैं इस बत्तीस मेगा हर्ट्ज की, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज की रैम को ले पाऊँगा। तो क्यों ना हम इसके अंदर भी ऐसी ही रेंजेस बनाएँ। तो इन्होंने क्या करा कि जो हार्ड डिस्क था तो उसके अंदर जो स्पीड कम आती थी उससे ओवरकम करने के लिए इन्होंने बनाई साटा एसएसडी। ठीक है, साटा एसएसडी तो कंपनी का नाम हो गया साटा तो, लेकिन इन्होंने बनाई एसएसडी। अब एसएसडी की फुल फॉर्म क्या है, तो एसएसडी की फुल फॉर्म है हमारी solid state drive, solid state drive. तो इसकी जो स्पीड थी वो ज़्यादा थी in comparison to the hard disk. अब देखते हैं इसके बारे में। Solid state drive is also known as non volatile storage medium. भैया केवल नाम बदला है, स्पीड बदली है, बाकी काम जो हार्ड डिस्क थे, थे स्टोरेज के, परमानेंट स्टोरेज के, नॉन वोलेटाइल होना, वो सारा काम ये भी करती है। ठीक है, that is used to hold and access data. Unlike a hard drive, it does not have moving components. अब इसके अंदर क्या डिफरेंस आ गया कि भैया वहाँ पे स्पिंडल्स होते थे, ठीक है, सेक्टर्स होते थे, तो ये सारे के सारी जितनी भी पुरानी टेक्नोलॉजी थी इसको हटा के इन्होंने क्या यूज़ कर लिया, वहाँ पर गेट्स को यूज़ कर लिया, वहाँ पे सॉलिड कंपोनेंट्स को यूज़ कर लिया, यानी कि आईसीज वगैरह, और इनको यूज़ कर लिया डेटा को स्टोर करने के लिए। <coughs> तो इसका एक्सेस टाइम क्या था? फास्टर था, ये शोर नहीं करती थी, आवाज़ नहीं करती थी और पावर भी कम यूज़ करती थी। ठीक है, तो ये बात हो गई हमारी एसएसडी की और हार्ड डिस्क की। फिर आपने पेन ड्राइव्स देखी हैं, आप पेन ड्राइव को कनेक्ट करते हो और उसके बाद डेटा को या तो उसके अंदर स्टोर करते हो या उससे डेटा का एक्सेस लेते हो। तो यहाँ पर ये हमारी पेन ड्राइव है। अब पेन ड्राइव क्या है हमारी? सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है, इसको यूएसबी फ्लैश ड्राइव भी कहते हैं। अब एक नाम तो ये हो गया और एक नाम इसका देखो ये हो गया है। क्लियर इतनी सी बात? या फिर इसको हम थंब ड्राइव भी कह सकते हैं या फिर इसको हम जंप ड्राइव भी कहते हैं। इसको हम कनेक्ट करते हैं यूएसबी पोर्ट के अंदर। अब यूएसबी पोर्ट की बात करें तो यूएसबी 2.0 भी आती हैं आजकल और यूएसबी 3.0 भी आती हैं। It is commonly use to store and transfer data between computers. अब कंप्यूटर्स के बीच में अगर इसको डेटा ट्रांसफर करना होगा तो हम इसको यूज़ कर लेते हैं। फिर आए हमारे एसडी कार्ड, जो हम अपने मोबाइल्स के अंदर डालते हैं, वो हमारे एसडी कार्ड्स हो गए। अब इनकी फुल फॉर्म पूछे तो इसका मतलब होता है secure digital card. SD card का मतलब क्या होता है? Secure digital card. तो आपसे फुल फॉर्म के बारे में पूछे तो फुल फॉर्म आपको आनी चाहिए इसकी कि एसडी कार्ड क्या है हमारा। एक तो स्टोरेज डिवाइस है, दूसरा किस टाइप का है तो सेकेंडरी स्टोरेज है। क्या ये वॉलेटाइल होता है? तो आप कहोगे कि नहीं, ये वॉलेटाइल नहीं होता, ये नॉन वॉलेटाइल होता है, क्योंकि हमने मूवी डाले थे फ़ोन के अंदर और हमारे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, फ़ोन बंद हो गया था, उसके बाद भी हमारा डेटा इसमें बचा रह गया, तो इसका मतलब ये नॉन वॉलेटाइल है। ठीक है, क्लियर है, समझ गए। अब बात करते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क की। सीडीज़ को देखा है आपने, ठीक है। अब ये सीडीज़ क्या होती हैं? ये भी स्टोरेज डिवाइस हैं। तो इनको हम, सीडी का मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, सीडी का मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। अब ये कॉम्पैक्ट डिस्क होती हैं तो ये हमारी पोर्टेबल होती हैं। बाकी सारी चीज़ जितनी थी ना ऊपर वो भी पोर्टेबल थी। आजकल एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव्स आ रही हैं हमारी, तो वो उनको हम कैरी कर सकते हैं। तो ये पोर्टेबल सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होती हैं। किस शेप में होती हैं? राउंड मीडियम डिस्क की शेप में होती हैं। किस चीज़ से बनी होती है ये पूछ ले तो अगर आपको बताना है तो ये बनी होती है हमारी पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक की। अब इस कॉन्सेप्ट को, जो सीडी का कॉन्सेप्ट था, इसको डेवलप किसने किया था? फिलिप्स, ठीक है, फिलिप्स ने और सोनी ने, दोनों ने मिलके 1982 के अंदर किया था। तो पहली सीडी हमारी कब बनी थी? 17 अगस्त 1982, ठीक है, कहाँ पर? Philips in Germany, Philips in Germany.
अब इनके स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं सीडी के। और standard CD is around five inch. अब इनके बारे में आपसे question क्या पूछा जाता है कि जो सीडी होता है तो उसका डायमीटर कितना होता है। question आता है बाकायदा एग्जाम के अंदर कि सीडी का डायमीटर कितना होगा, या फिर आपसे पूछ ले तो रेडियस कितना होगा या उसकी थिकनेस कितनी होगी। तो a standard CD is around five inches, five inches in diameter. इसका डायमीटर होता है। अगर मैं यहाँ पर इस सीडी को ड्रॉ कर दूं तो इसका डायमीटर का मतलब क्या हो गया, इस कोने से लेके इस कोने तक जो सीधी रेखा खींची है ये हमारी कितनी है, फाइव इंचेस की है। यानी कि अगर ये बीच में छेद है तो इसके इधर और इसके इधर कितना कितना हो गया, टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव। और इसकी थिकनेस कितनी होती है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव इंचेस की होती है। कितनी होती है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव इंचेस की। Made of polycarbonate plastic, made of polycarbonate plastic. और इसके ऊपर जो लेयर होती है वो कैसी होती है, मेटेलिक होती है, रिफ्लेक्टिव मेटेलिक लेयर होती है। And a clear coating of acrylic plastic, एक एक्राइलिक प्लास्टिक की भी इसके ऊपर कोटिंग होती है। These thin circular layers are attached one on top of another as described below. ठीक है, ये एक दूसरे के ऊपर प्लेस की जाती हैं, यानी कि रखी जाती हैं। A carbonate, a polycarbonate disc layer at the bottom. सबसे पहले बॉटम के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर पहले पॉलीकार्बोनेट शीट रख दी, ठीक है। Has the data encoded by creating lands and pits. अब इसके अंदर जो डेटा बनता है ना, डेटा को स्टोर किया जाता है, तो उनके लिए दो टर्म्स यूज की जाती हैं। पहली टर्म हो गई लैंड्स और दूसरी पिट, दूसरी हो गई पिट्स। तो एक आपसे पूछ सकते हैं कि ये लैंड्स एंड पिट्स क्या हैं, ठीक है। अब the polycarbonate disc layer is coated with a thin aluminium layer. अब इसको कोट कर दिया जाता है थिन एल्यूमिनियम लेयर से, जो कि रिफ्लेक्ट करती है किसको, लेजर को। अब ये डिस्क जहां पर रखी जाती है ऐसे, तो इसके ऊपर रीड करने के लिए हमारे पास एक लेजर आता है, ठीक है। जिस सीडी डिस्क प्लेयर के अंदर डालते हो तो उसके अंदर क्या होता है, एक लेंस होता है और लेजर होती है। तो वो क्या करती है, इसको रीड करती है। अब रीड करने के लिए उसको रिफ्लेक्ट भी करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमारे पास क्या होती है, एक एल्यूमिनियम लेयर होती है। The reflective aluminium layer is coated with a lacquer layer to prevent oxidation in order to protect the below layer. अब इसके ऊपर भैया, इसके ऊपर प्रोटेक्शन करने के लिए हम क्या कर देते हैं, एक लेयर और चढ़ा देते हैं, ताकि जो डेटा हमारा स्टोर हुआ है उस डेटा को कोई हार्म ना पहुंचे। It is generally spin coated directly on the top of the reflective layer, यानी कि एल्यूमिनियम लेयर जो होती है उसके ऊपर इसकी कोटिंग की जाती है ताकि जो डेटा है हमारा उसका लॉस ना हो, ना ही वो हमारा खराब हो।
The label print is applied on the lacquer layer और art work is screen printed on the top of the disc. तो ये काम हमारा होता है। अब ये कहता है कि जो सीडी होती है उसका कर्व काम कैसे होता है, तो द डाटा और द इंफॉर्मेशन इज स्टोर्ड और रिकॉर्डेड और encoded in CD digitally using a laser beam. किसके थ्रू करते हैं हम इसके अंदर डेटा को रिकॉर्ड? लेजर बीम से। ये लेजर बीम्स क्या बनाती हैं वहां पर डेटा की लैंड्स एंड पिट्स बनाती हैं, ठीक है। That etches tiny indentations और बम्प्स ऑन इट्स सरफेस। अब ये लेजर्स क्या करती हैं, वहां पे खोद देती हैं, गड्ढे खोद देती हैं, पिट्स हो गए, लैंड्स हो गए, उठा दिया, पिट्स गड्ढे हो गए, ठीक है। तो ऐसे फिर कुछ ऐसा, फिर ऐसे, तो इसके, इसकी फॉर्म में ये डेटा हमारा स्टोर हो जाता है। The bumps is called a pimp pit. अब ये बम्प्स जो होते हैं इनको पिट कहते हैं, which represent the number zero. भैया नीचे गया इसका मतलब ये नंबर हो गया जीरो, ऊपर गया इसका मतलब हो गया one. Space where the bump is not created it is called land. अब ये बताओ कि यहाँ पर ये लैंड चल रही है, हम लैंड क्या कहते हैं, समतल ज़मीन को कहते हैं। उसके बाद इनने क्या कर दिया, यहाँ पर लेजर पड़ी तो यहाँ पर गड्ढा हो गया होगा, तो इस पॉइंट को इन्होंने क्या कह दिया, जीरो कह दिया। अब ये जो प्लेन पोर्शन था इसको इन्होंने वन कहा, फिर आगे आगे चलेगा, फिर उसके बाद ये आगे चला है तो ये वन हो गया, फिर उसके बाद जहाँ पे लेजर दोबारा से पड़ी होगी ये वन हो जाएगा। तो जितने ज़्यादा यहाँ पर ऐसे गड्ढे पड़ते जाएंगे और ये सीधी जाती जाएगी तो ये वन वन वन, ये हमारा जीरो, ये फिर हमारा जीरो जीरो, ये वन, ये जीरो, ऐसे हमारी डेटा इसके अंदर स्टोर होता है। <coughs> तो हमारा डेटा कैसे यूज हुआ है आपको बताना होगा। पिट्स के बारे में पूछे तो पिट्स के अंदर हमारी कौन सी वैल्यू स्टोर होती है, तो पिट्स के अंदर हमारी वैल्यू होती है जीरो। और लैंड के अंदर हमारी कौन सी वैल्यू होती है, तो लैंड के अंदर हमारी वैल्यू होती है वन। क्लियर है सबको? अब बात करते हैं डीवीडी। अब डीवीडी की क्या जरूरत पड़ गई, क्योंकि भैया जो सीडी थी उसकी स्टोरेज हमारी कैपेसिटी कम थी, लेकिन डीवीडी की स्टोरेज कैपेसिटी हमारी ज़्यादा होती है। इसको भी किसने बनाया था, इसको को डेवलप किया था किसने, सोनी ने मिलके, पैनासोनिक ने मिलके, फिलिप्स ने मिलके और तोशिबा ने मिलके। इन चार कंपनियों ने मिलके 1995 के अंदर इसको बनाया था। साइज सेम होता है, यानी कि डायमीटर अगर पूछ ले तो 5 इंचेस का होता है, थिकनेस पूछ ले तो 0.5 की होती है, लेकिन जो कैपेसिटी होती है इसकी सीडी से ज़्यादा होती है। टाइप्स ऑफ डीवीडीज, अब कुछ होती हैं डीवीडी रोम, कुछ होती हैं डीवीडी आर और कुछ होती है डीवीडी आर डब्ल्यू। आर डब्ल्यू का मतलब हो गया रीराइटेबल भी और इरेजेबल भी।
जबकि डीवीडी आर का मतलब होता है केवल और केवल राइटेबल। एक बार राइट कर दिया उसके बाद आप इसको इरेज नहीं कर सकते और इसके अंदर दोबारा से कोई डेटा नहीं डाल सकते हो। डीवीडी रोम का मतलब हो गया रीड ओनली। अब ये डीवीडी रोम जो होती हैं ये वाली हमारे पास आती कहाँ से हैं? तो भैया आपने कंप्यूटर खरीदा है एक लैपटॉप, ठीक है, उसके अंदर कुछ सॉफ्टवेयर्स डालने थे, तो ये डीवीडी रोम के अंदर आपकी जो विंडो आई है वो किसके अंदर आई है? इस डीवीडी रोम के अंदर आई है, ठीक है, इस डीवीडी रोम के अंदर आई है जिसके अंदर रीड ओनली मेमोरी है और इसके अंदर हम कुछ भी नहीं कर सकते। अब बात करेंगे कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेकेंडरी मेमोरी। तो भैया कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो these are magnetic and optical memories होती हैं। मैग्नेटिक यानी कि हार्ड डिस्क में मैग्नेटिक थी, और ऑप्टिकल की बात करें तो ऑप्टिकल आपने पेन ड्राइव हमारी सीडीज देखी थी, उनके अंदर हम लेजर्स का यूज़ कर रहे थे। इस मेमोरी को हम बैकअप मेमोरी भी कहते हैं, नॉन वोलेटाइल मेमोरी भी होती है और डेटा इसके अंदर परमानेंटली स्टोर होता है। तो ये हमारे सेकेंडरी मेमोरी के क्या हो गए फीचर्स। और फीचर्स की बात करें तो it is used for storage of data in a computer, same वही वाली बात हो गई। कंप्यूटर में run without the secondary memory, computer बिना मेन मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी के भी रन कर सकता है। और ये स्लोअर होती है किसके कंपैरिजन में? प्राइमरी मेमोरी के कंपैरिजन में। अब बात करते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी की। अब random access memory full form याद होनी चाहिए, सभी बच्चों से गुजारिश है कृपया करके सारी फुल फॉर्म जितनी भी बताई हैं उन सबको याद करें। रैंडम एक्सेस मेमोरी ये हमारी क्या होती है? इंटरनल मेमोरी होती है सीपीयू की, जो करती है स्टोरिंग डेटा का काम या प्रोग्राम्स को या प्रोग्राम रिजल्ट्स को। इसके ऊपर हम रीड राइट दोनों काम कर सकते हैं, ठीक है। Access time in RAM is independent of the address, इसका जो एक्सेस टाइम होता है रैम का वो इंडिपेंडेंट होता है। अब बात करें रैम की तो रैम हमारी वोलेटाइल होती है। रैम को हमने एक को कहा स्टैटिक रैम, एक को कहा डी रैम, ठीक है। डी रैम का मतलब हो गया डायनामिक रैम, एक स्टैटिक रैम होती है एक डायनामिक। अब इनके बीच के डिफरेंस देख लो। It is a static memory as it does not need to be refreshed repeatedly. अब जिस मेमोरी को हम बार बार रिफ्रेश नहीं करते हों तो उस मेमोरी को हमने क्या कह दिया? स्टैटिक। भैया सुस्त बैठी रहती है, इसको कोई काम नहीं। एक बार मेमोरी में <clears throat> एक बार कंप्यूटर चालू हुआ, आपके पास दो जी बी रैम था, तो आपने उस दो जी बी रैम के अंदर जो पहला प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराया, उसके बाद दूसरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराया, तीसरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट कराया, तो इसका स्टोरेज भर गया। अब आपने पहला प्रोग्राम काट दिया, लेकिन इसके अंदर पहले प्रोग्राम का डेटा भी पड़ा है, इसके अंदर यहाँ पर पहले प्रोग्राम का डेटा भी इतने स्लॉट में पड़ा है।
दूसरे स्लॉट में ये डेटा पड़ा है और तीसरे स्लॉट के अंदर तीसरे प्रोग्राम का डेटा पड़ा है। तो इसने अपने आप को स्टैटिक रखा, इसने अपने आप को रिफ्रेश नहीं करा, जिसकी वजह से जो डेटा था हमारा वहाँ पे पड़ा रहा। लेकिन डी रैम की बात करेंगे तो dynamic memory as it needs to be refreshed continuously और it will lose the data. ये अपने आप को बार बार रिफ्रेश करती है। क्या करती है? बार बार रिफ्रेश करती है। Its memory cell is made up of six transistors. इसके मेमोरी सेल सिक्स ट्रांजिस्टर्स के बने होते हैं जो ऑक्यूपाई करते हैं more space on a chip and offer less storage capacity. इसके अंदर स्पेस तो ज़्यादा घेरती है, लेकिन जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो हमारी कम होती है। किसके कंपैरिजन में? डी रैम के कंपैरिजन में। Its memory cell is made up of one transistor. अब ये बना हुआ है एक ही ट्रांजिस्टर का, यहाँ पे बने हुए हैं छह ट्रांजिस्टर के, और इसके अंदर एक होता है capacitor. It cells occupies less space, less space को ऑक्यूपाई करती है चिप के ऊपर और मोर मेमोरी को प्रोवाइड करती है देन एस रैम। जो हमारी एस रैम होती है वो मोर एक्सपेंसिव होती है किसके कंपैरिजन में? डी रैम के। It is located on processor और between a processor and main memory. ये हमारे प्रोसेसर पे लोकेटेड होती है या फिर प्रोसेसर और मेन मेमोरी के बीच में लोकेटेड होती है S RAM. It is less expensive than the S RAM. ये लेस एक्सपेंसिव होती है। It has a lower access time. अब जो इसका एक्सेस टाइम है वो हमारा लोअर होता है किसके कंपैरिजन में? डी रैम के कंपैरिजन में। It stores information in bistable latching circuitry. It requires regular power supply so it consumes more power. यहाँ पर बार बार पावर की आवश्यकता होती है। अगर कांस्टेंट कांस्टेंट पावर सप्लाई इसको नहीं देते हैं तो ये अपने डेटा को लॉस कर सकती है। It is faster than D RAM as its memory cell do not need to be refreshed and are always available. ये फास्टर किस कंपैरिजन में होती है कि इसके पास जो मेमोरी सेल्स होते हैं उनको हमें बार बार रिफ्रेश नहीं करना। जब उनको बार बार रिफ्रेश नहीं करना, इसका मतलब कि वहाँ पे जो डेटा पड़ा है उसको हम जल्दी से यूज़ कर सकते हैं, एसेस कर सकते हैं। It is mostly used in registers in the CPU. और इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है? रजिस्टर्स के अंदर। तो तभी तो कहते हैं कि ये फास्ट होती है। Its cycle time is shorter as it does not need to be paused between accesses and refreshes. इसका साइकिल टाइम शॉर्ट है, जिसका साइकिल टाइम शॉर्ट होगा वो उतनी ही ज़्यादा फास्ट होगी। Example L two and L E cache in a C P U. अब इसका एग्जाम्पल दिया है तो देखो इसका एग्जाम्पल दे दिया एल टू और एल ई कैशे का, ठीक है, एल ई कह लो या एल थ्री कैशे कह लो, कुछ भी कह लो। यहाँ पर ये हमारी रैम्स हो गई D D R three, D D R four. तो डी रैम का मतलब क्या हो गया? मेन मेमोरी। और एस रैम का मतलब यहाँ पे क्या हो गया हमारा? एस रैम का मतलब हो गया कैशे की एल टू मेमोरी, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। <clears throat> तो अब कॉस्टली कौन सी है? कॉस्टली हमारी एस रैम होती है, ठीक है, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती है, ये अपने आप को बार बार रिफ्रेश नहीं करती है, जबकि डी रैम अपने आप को रिफ्रेश करती है। अगर ये डी रैम अपने आप को रिफ्रेश नहीं करेगी तो आप खुद बताओ कि आपके पास जो स्टोरेज है दो जी बी का, तो वो दो जी बी का स्टोरेज तो आप चार प्रोग्राम्स के अंदर ही फिल कर दोगे, तो फिर आपका सी पी यू चलेगा कैसे? क्लियर? अब बात करते हैं रीड ओनली मेमोरी, इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है। Read only memory stand for read only memory, the memory from which we can only read, ठीक है, और राइट नहीं कर सकते, कैन ओनली रीड, यहाँ पे हम केवल रीड रीड कर सकते हैं, राइट नहीं कर सकते, तो उसको हमने कह दिया रीड ओनली मेमोरी। ये हमारी मेमोरी कैसी होती है? नॉन वॉलेटाइल। नॉन वॉलेटाइल का मतलब जिसका डेटा गायब नहीं होता, जिसका डेटा इरेज नहीं होता। The information is stored permanently, permanently होती है। सच मेमोरी ड्यूरिंग मैन्युफैक्चर, अब जब मैन्युफैक्चरिंग करी जाती है उसी टाइम पे इसके अंदर डेटा को स्टोर कर दिया जाता है। अब ये कहाँ पे यूज होती है? देखो, this operation is referred to as bootstrap. अब इस मेथड को हमने बूटस्ट्रैप कह दिया। अब हम विंडो इंस्टॉल करते हैं तो उसके अंदर हम क्या करते हैं? बूटस्ट्रैप करते हैं, ठीक है, कि विंडो डाल रहे हैं तो इसके अंदर जो हमने सीडी लगाई होगी वो हमारी एज आ सीडी रोम की तरह काम करेगी। तो ये हमारी रीड ओनली मेमोरी के बारे में बात हो गई। जैसे कि कंप्यूटर हो गया, वॉशिंग मशीन हो गया, और ये लिखा है माइक्रोवेव ओवन, यहाँ पे रेफ्रिजरेटर भी कह सकते थे, या फिर और कोई भी आपका इंस्ट्रूमेंट है उसका हम काम कर सकते हैं। अब type of ROMs and their characteristics. अब रोम्स के भी बहुत सारे टाइप होते हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछ सकते हैं कि एम रोम क्या होता है। एम रोम की फुल फॉर्म पूछेंगे तो आपको बताना है मास्क्ड रोम। एम रोम का मतलब क्या है? Masked ROM. The very first ROM were hard wired device that contained a pre-programmed set of data or instruction. These kind of ROMs are known as masked ROMs, which are inexpensive. ये हार्ड वायर्ड होते थे, ठीक है, जिनके अंदर पहले से ही प्रोग्राम इंस्टॉल करके दिया जाता था, ठीक है। अब प्रोग्राम कह लो या इंस्ट्रक्शन कह लो या डाटा कह लो, तो इस टाइप के रोम्स को हमने क्या कहा है यहाँ पर? मास्क्ड रोम कहा है। फिर आई हमारे पास पी रोम। अब पी की फुल फॉर्म हो गई प्रोग्रामेबल, और रोम का मतलब हमें पता ही है रीड ओनली मेमोरी। अब जो पी रोम है हमारी वो रीड ओनली मेमोरी है, that can be modified only once by a user. इसको एक बार यूजर प्रोग्राम कर सकता है, यानी कि जो ऑप्शन इस पहली वाली मास्क्ड रोम के अंदर नहीं था वो फीचर हमें इसके अंदर दे दिया कि भैया यहाँ पे आप कह रहे थे कि आप इसको छेड़ ही नहीं सकते, तो आपने बोला चलो यहाँ पर एक बार तो छेड़ ही लो।
The user buys a blank PROM and enters the desired content using a PROM program. Inside the PROM chip, there are small fuses which are burnt open during programming. It can be programmed only once and is not erasable. एक बार अगर इसको प्रोग्राम कर दिया तो फिर उसके बाद नहीं कर सकते। ये वो वाली बात हो गई कि कंपनी के अंदर जो ये चिप गई थी इसको, ठीक है, कंपनी ने अगर प्रोग्राम करके दे दिया तो फिर उसको दोबारा से नहीं कर सकते, तो वो रोम ही तो हो गई, लेकिन उसको प्रोग्राम कर सकते हैं तो वो प्रोग्राम्ड रोम कहलाई। अब आई ई प्रोम। अब इस ई प्रोम ने इस प्रोम का भी भट्ठा बिठा दिया कि भैया मेरे को तुम इरेज भी कर सकते हो, मेरे को तुम प्रोग्राम भी कर सकते हो, तुम्हें जो करना है मेरे साथ करो। E PROM can be erased by exposing it to the ultraviolet light. अब इसको इरेज करने के लिए हमें किस लाइट की ज़रूरत पड़ रही है यहाँ पर? अल्ट्रावायलेट लाइट की। For a duration of up to 40 minutes, करीब करीब 40 मिनट हमें अल्ट्रावायलेट लाइट के अंदर रखना पड़ेगा ताकि इसका डेटा इरेज हो सके। During programming, an electrical charge is trapped in an insulated gate region. The charge is retained for more than 10 years because the charge has no leakage path. अब इसके अंदर जब प्रोग्रामिंग होती है तो इसके अंदर जो चार्ज होता है, अब जो <clears throat> डेटा होगा, ठीक है, उस डेटा को डालने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो देखो यूज़ करना ही पड़ेगा। अब या तो वहाँ पे हम गड्ढे खोद दें, लैंड लगा दें या पिट्स कर दें। उसकी जगह अब हम यहाँ पे प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी जिसको इरेज भी करना है, तो इसका मतलब कि यहाँ पर हम किसी टाइप का चार्ज यूज़ कर रहे होंगे। अब वो चार्ज यहाँ पर इस तरीके से स्टोर कर दिया जाता है कि एक बार आप अपनी रोम को अगर प्रोग्राम कर देते हो तो वो रोम करीब करीब 10 साल तक अपना चार्ज लूज़ नहीं करती। यानी ये वो वाली बात हो गई कि आपने अपने घर के इन्वर्टर की बैटरी को एक बार चार्ज कर दिया और वो उसके बाद आपने ना उसको यूज़ किया और यूज़ भी कर लिया तो भी वो 10 साल तक चार्ज लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। <clears throat> अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। तो नेक्स्ट टॉपिक में आ गया हमारा डबल ई पी रोम। अब ये क्या है? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल। पहली वाली क्या थी? वो केवल इरेजेबल थी। अब उसको इरेज करने के लिए हमने किसका यूज़ किया था? यूवी लाइट्स का। अब इन्होंने कहा कि भैया मेरे को डिलीट तो करना है डेटा इसके अंदर का, लेकिन इसको डिलीट करने के लिए मैं 40 मिनट नहीं बैठ सकता सनलाइट के अंदर, ना मैं इसको रख सकता, इतना टाइम मेरे पास नहीं है। तो भैया इंजीनियर्स ने क्या करा, इलेक्ट्रिकली इरेजेबल अपनी पी रोम बना दी दोबारा से कि तुम इलेक्ट्रिसिटी से इसको इरेज करो और उसके बाद इसके अंदर प्रोग्रामिंग कर लो। Electrically erasable PROM is programmed and erased electrically. It can be erased and reprogrammed about 10,000 times. इसको 10,000 बार इसके अंदर डिलीट कर सकते हैं और 10,000 बार इसको प्रोग्राम कर सकते हैं।
और ये प्रोग्रामिंग और इरेजिंग में कितना टाइम लेती है? चार से दस एम एस का मतलब क्या हो गया, मिली सेकेंड्स का ही टाइम लेती है। क्लियर इतनी बात? तो <clears throat> ये हमारी ई ई प्रोम थी। हमें इनकी डेफिनेशन, इनकी फुल फॉर्म याद रहनी चाहिए। ई ई पी रोम की, ई प्रोम की, प्रोम की और एम रोम की और हमारे रोम की। तो ये सारी की सारी फुल फॉर्म्स हमें याद होनी चाहिए। अब इनके एडवांटेजेस सुन लो। तो इनके एडवांटेजेस थे कि ये नॉन वॉलेटाइल इन नेचर थी, इनको चेंज नहीं किया जा सकता था, रैम से ज़्यादा सस्ती होती थी और इजीली हम इनको टेस्ट कर सकते थे। ठीक है, ये रिलायबल भी ज़्यादा है रैम से। रिलायबल तो जब है ना भैया, क्योंकि ये नॉन वॉलेटाइल है। ठीक है, static and do not require refreshing, इसके अंदर रिफ्रेश करने की बार बार झमेला नहीं पड़ता था, एक बार डेटा डल गया डल गया, क्या दिक्कत आ रही है। Contents are always known and can be verified. ठीक है, तो ये बात हमने करी आज इस टॉपिक के बारे में। अब बात करते हैं मेमोरी यूनिट की। अब मेमोरी यूनिट देखोगे तो मेमोरी यूनिट के लिए हमारे पास भैया यूनिट देखो, हर चीज़ को बताने के लिए हमारे पास कोई ना कोई यूनिट होनी चाहिए। आपने देखा कि आप 10 मिनट तक चलते रहे, तो उस डिस्टेंस को नापने के लिए आपने एक यूनिट बना दी जिसको आपने कहा मीटर, या फिर आपने बनाई किलोमीटर, या आपने कहा उसको माइल। तो ऐसे ही कंप्यूटर के अंदर भी हमारे पास डेटा को स्टोर करने के लिए यूनिट्स होती हैं, और उन यूनिट्स को हम क्या-क्या कहते हैं अभी हमें देखना पड़ेगा। <coughs> सॉरी, अगर मैं कहता हूं कि मुझे केवल एक ही डिजिट को स्टोर करना है तो उसके लिए मेरे पास कोई ना कोई ऐसे नाम की प्राणी होना चाहिए जिसको मैं ये कह सकूं कि इसके अंदर एक डेटा स्टोर है, तो मैं इसको कोई ना कोई नाम तो दूंगा। इसका मतलब है कि अगर मुझे जीरो स्टोर करना है या फिर वन स्टोर करना है तो उसको मैंने क्या कहा, बिट कहा। अब बिट की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। बिट की फुल फॉर्म होती है बाइनरी डिजिट। बाइनरी हम क्यों कहते हैं, अब ध्यान से सुनो। बाइनरी का मतलब होता है हमारा दो, बाइनरी का मतलब होता है दो। अब यहाँ पर बिट जो लिखा है इसको हमने क्या कहा, इसकी फुल फॉर्म, इसकी फुल फॉर्म हमने बताई कि इसे हम बाइनरी डिजिट कहते हैं, यानी कि इसके अंदर दो डिजिट ही आती हैं, या तो जीरो आएगी या फिर वन आएगी। मैंने ये नहीं कहा है कि जीरो और वन ही आएगा, मैंने कहा है या तो जीरो आएगा या फिर इसके अंदर वन आएगा। अब बिट की बात करें तो बिट से हमारी जो मेमोरी है वो स्टार्ट होती है, क्योंकि सबसे छोटी यूनिट हमारे कंप्यूटर के अंदर बिट ही होती है, या तो जीरो या फिर वन। अब इससे छोटा किसी के पास हो तो वो मुझे बताए।
अब बिट की बात करते हैं तो bit, the computer memory unit starts from bit. Computer की मेमोरी यूनिट हमारी कहाँ से शुरू होती है? बिट से स्टार्ट होती है। बिट हमारी क्या है? सबसे स्मॉलेस्ट मेमोरी यूनिट है, ठीक है, डेटा को मेजर करने के लिए और स्टोर करने के लिए। कहाँ पर? या तो मेन मेमोरी के अंदर या स्टोरेज डिवाइस के अंदर, कहीं पे भी करना हो। रैम की बात करोगे, कैशे मेमोरी की बात करोगे, या फिर आप किसकी बात करोगे, सेकेंडरी मेमोरी की बात करोगे, किसी की भी बात कर लो, आपको उस यूनिट की ज़रूरत पड़ती है कि हमारे पास जो डेटा है उसको हमने किसके अंदर स्टोर किया है। तो सबसे छोटी स्मॉलेस्ट यूनिट हमारे पास मेमोरी की क्या है? बिट है। अब bit can have only one binary value out of one और and zero. Bit is represented by B, और बिट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम किस सिंबल का यूज करते हैं? बी सिंबल का यूज करते हैं। अब बात करते हैं बाइनरी की, सॉरी बाइट की। अब बाइट को देखोगे तो बाइट क्या है? अब byte is a basic unit of storage. ये हमारी बेसिक यूनिट, हमने कहा था ना कि एक किलो बाइट, दो किलो बाइट, एम बी, ठीक है, के बी, तो यहाँ पे क्या चल रही हैं? हमारी बाइट्स चल रही हैं। अब इससे थोड़ा बड़ा भी चाहिए। अब हमारे पास एक पैसा तो था, लेकिन एक पैसे से ऊपर भी तो बढ़ना था, तो हमने क्या कहा? एक रुपया। अब एक रुपये के बाद हमने क्या कहा है? दस रुपये। तो ऐसे ही किलोमीटर की बात करी थी, तो सबसे पहले हमने मीटर की बात करी थी, फिर हमने किलोमीटर की बात करी थी। तो यहाँ पर भी सबसे छोटी यूनिट हमारी बिट हो गई। अब ये बिट्स जुड़ जुड़ के क्या बनाएंगी? यहाँ पर बाइट्स बनाएंगी। ये बिट जुड़ जुड़ के क्या बनाएंगी? बाइट्स बनाएंगी। अब byte is a basic unit for storage capacity in the computer system. It is also used by the computers to represent the characters such as numbers, letters और सिंबल्स। ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं? नंबर्स, लेटर्स और सिंबल्स। अब मैं एक बात कहूँ आपको, मेरा नाम नितिन है, ठीक है, तो मेरे को इस डेटा को स्टोर करना है कंप्यूटर के अंदर, तो इसके लिए कुछ ना कुछ ऐसे कोड बना होगा जो दिखाई देगा। तो अब ये बताओ, यहाँ पे अगर मैं एक एक डिजिट की बात करूँ तो हर एक वैल्यू को मैंने बिट कह दिया, लेकिन इस सारे कॉम्बिनेशन को भी तो मैं कुछ कहना चाहूँगा, ठीक है। तो उसके लिए जब मेरे को कोई टर्म चाहिए थी तो वो टर्म हमारी क्या आई? बाइट आई। अब मैंने लिख दिया यहाँ पर, मैंने किया हुआ है एमसीए, ठीक है, और मेरा क्वालिफाइड है एपीएस, यानी कि आर्मी पब्लिक स्कूल का एग्ज़ाम मेरा क्वालिफाइड है, मेरा डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम भी क्वालिफाइड है। अब मैं इस डेटा को क्या करता हूँ, कंप्यूटर के अंदर डालता हूँ। तो कंप्यूटर के अंदर डालने के टाइम पर ये कंप्यूटर तो ऐसे समझेगा नहीं कि भैया डी लिखा है, तो इस डी को पहले तो ये ट्रांसफॉर्म करेगा किसके अंदर, अपनी लैंग्वेज के अंदर। अपनी लैंग्वेज में करेगा तो यहाँ पर one one zero zero one one zero one कुछ ऐसे लिखेगा, फिर एस के लिए भी लिखेगा, फिर आई के लिए भी लिखेगा और बी के लिए भी लिखेगा। तो सबके लिए लिखने का काम कंप्यूटर का है।
तो उतने वर्ड्स को हम किससे पहचानते हैं, किससे पहचानते हैं बोलो? उसको पहचानते हैं हम बाइट्स से। अब इट इज़ ऑल्सो यूज्ड, ये तो हमारा हो गया था। अब ये क्या कहता है कि यहाँ पे देखो two raise to power eight और two fifty six different values, these value start from, देखो तीन तीन छः सात आठ से कहाँ तक चले गए, यहाँ तक। Byte is represented by B. अब बाइट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास क्या होता है, बड़ा बी। यहाँ पर जो वैल्यूज एक बाइट के अंदर आ जाएगी वो कितनी आएंगी, two raise to power eight आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, two raise to power eight तक की वैल्यूज यहाँ इस बाइनरी के अंदर आ गई हमारी। किलो बाइट की बात करें तो किलो बाइट के अंदर हमारी ten raise to power three होती है। किलो बाइट हमारी क्या होती है, ten raise to power three, यानी कि एक किलो, किलो के अंदर थाउजेंड एम एल होता है। आपने कहा एक किलो यानी कि थाउजेंड ग्राम्स, तो यहाँ पर एक किलो बाइट, एक किलो बाइट का मतलब हो गया वन थाउजेंड बाइट्स। अब इस वन थाउजेंड के अंदर कितनी जीरो है, तो टेन की पावर थ्री जीरो ही तो है। लेकिन हमारे अंदर कंफ्यूजन किस चीज़ का रहता है कि हमें यही नहीं पता रहता कि किलो बाइट क्या होता है और कीबी बाइट क्या होता है। तो यहाँ पर जो एक्चुअल फॉर्म होती है वो होती है कीबी बाइट की। किसकी होती है, कीबी, के आई बी आई, और यहाँ पे क्या लिखा है, के I L O, kilo. अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर लिखा है एक हज़ार चौबीस बाइट्स। अब हम इसको किस तरीके से लेके जाते हैं, देखो आपने देखा है कंप्यूटर के अंदर जब आप <clears throat> टू का मल्टीपल यूज़ करते हो तो आपसे पूछते हैं कि एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस के बाद क्या आएगा, तो आप कहते हो जी दो सौ छप्पन आता है। दो सौ छप्पन के बाद क्या आता है, पाँच सौ बारह आता है, और पाँच सौ बारह के बाद क्या आता है, एक हज़ार चौबीस। यानी कि ये एक हज़ार चौबीस जो एम बी कहते हो ये क्या होता है, मेबी बाइट्स होती है, मेगा बाइट्स नहीं होते। अगर मेगा बाइट्स होते तो इसके अंदर दस लाख बाइट्स ही होते, लेकिन यहाँ पर मेबी बाइट्स के अंदर कितनी है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर बाइट्स आती हैं। तो ये डिफरेंस होता है हमारा किलो बाइट्स के अंदर और कीबी बाइट्स के अंदर। यहाँ पर देखोगे किलो के अंदर तो थाउजेंड ही होंगी। अब किलो आपका वजन का ले लो या लीटर का ले लो, किसी का भी ले लो, तो उस किलो के अंदर तो वन थाउजेंड ही होगा किलो का मतलब तो। लेकिन कीबी का मतलब होता है हमारा one thousand twenty four, one thousand twenty four. अब वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर कीबी का मतलब हो गया कि वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर बाइट्स, ठीक है। वन कीबी का मतलब हो गया वन थाउजेंड 1024 बाइट्स, 1 केबी, ठीक है। तो हम जो कहते हैं यहाँ पर 1 केबी, अब ये केबी क्या है? तो ये केबी हमारा अगर इतना डेटा स्टोर कर रही है तो ये केबी है, और अगर ये केवल 1000 बाइट्स ही स्टोर कर रही है इसका मतलब ये क्या है, हमारी किलोबाइट्स है। तो ऐसे ही डिफरेंस हमारे सबके अंदर मिलते हैं। अब आपसे इसमें एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, आपसे कहा जाता है कि भैया मुझे ये बताओ कि एक किलोबाइट्स के अंदर कितनी बाइट्स होती हैं। तो एक बाइट, एक किलोबाइट्स के अंदर हमारी कितनी बाइट्स होती हैं, 1024 बाइट्स होती हैं, ठीक है। तो आपसे अगर ten raise to power three की बात करता है तो टेन रेज टू पावर तो थ्री हो गई, और यहाँ पर बात करेगा तो कीबी बाइट्स हमारी two raise to power ten तक जाती हैं। ये two raise to power ten पे ही तो वन हज़ार, एक हज़ार चौबीस बनेंगी, ठीक है। अगर मेगाबाइट्स की बात करता है तो मेगाबाइट्स हमारी ten raise to power six हो गई, ठीक है। मेगाबाइट्स को तो हम ten raise to power six में बताएंगे, लेकिन जो मेबी बाइट्स होगी हमारी वो किसके अंदर जाएगी, two raise to power twenty में, two raise to power twenty के अंदर, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअल डेटा कंप्यूटर का हमारा किस में होता है, बाइनरी में, तो हम यहाँ पे टू का यूज़ करते हैं। अगर डेसिमल वैल्यू में बात करते हैं तो टेन के अंदर बात करते हैं डेसिमल के लिए। ऐसे ही हमारा गीगाबाइट्स आती है जिसके अंदर ten raise to power nine होती हैं, और ये हमारी two raise to power thirty होती है। तो ये दोनों की दोनों टर्म्स हमें हर किसी के लिए याद करनी है। टेराबाइट्स की बात करें तो ten raise to power twelve और two raise to power forty, यानी कि ये टेबी बाइट्स हो गई। ये पीबी बाइट्स, पीबी बाइट्स दो ह-, दो रेज टू पावर पचास होती हैं, two raise to power fifty हमारी क्या होती हैं, पीबी बाइट्स। तो इस तरीके से हमने क्या कर लिया, मेमोरी को आइडेंटिफाई कर लिया। मेमोरी की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है हमारी, क्या होती है बोलो, बिट होती है। बिट के बाद हमने बात करी थी बाइट की, अब फिर हमने बात करी किलोबाइट की और कीबी बाइट की। किलोबाइट क्या हुई हमारी, किलोबाइट का मतलब हुआ ten raise to power three, mebibyte का मतलब क्या हुआ two raise to power ten, मी, sorry kibibyte का मतलब क्या हुआ two raise to power ten. तो यहाँ पर दो अलग अलग लैंग्वेजेस का, दो अलग अलग टर्म्स का यूज़ करके हमने मेमोरी को डिफ्रेंशिएट किया है। किलोबाइट्स कहते हो तो उसका मतलब होता है ten raise to power three, अगर कीबी बाइट्स कहते हो तो उसका मतलब होता है two raise to power ten. अगर कीबी बाइट्स कहा है तो आपका डेटा कितना स्टोर हुआ है, वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर बाइट्स। अगर आपने किलो बाइट स्टोर किया है तो इसका मतलब है कि थाउजेंड बाइट्स ही आपने स्टोर किए हैं, इसके अंदर कितनी बाइट्स कम है, ट्वेंटी फोर बाइट्स हमारी कम है। तो ऐसे जैसे जैसे हमारा स्पेस साइज बढ़ता जाएगा हमारी टर्म्स चेंज होती रहती हैं। के बी से हम एम बी पे आते हैं, एम बी से हम जी बी पे जाते हैं, जी बी से हम टी बी पे जाते हैं। तो ये हमारी कुछ टर्म्स थी।
तो ये हमारे इस टॉपिक का यहाँ पर अंत हुआ। नेक्स्ट के अंदर हम देखेंगे कंप्यूटर पोर्ट्स के बारे में। कंप्यूटर पोर्ट्स के बारे में भी पता होना चाहिए, क्योंकि आजकल एग्जाम्स के अंदर अगर हमसे पूछ लें कि थंडर पोर्ट क्या होता है तो थंडर पोर्ट के बारे में हमें पता होना चाहिए। अगर थंडर पोर्ट नहीं पता है तो इसका मतलब कि हमारा एग्ज़ाम देने जाने का फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि टेक्नोलॉजी बदलती जा रही है। पहले जिस टाइम पे हम पढ़ते थे उस टाइम पे थंडर पोर्ट थंडर पोर्ट हमारे नहीं आते थे, ठीक है। आपसे पूछ लेंगे एच डी एम आई पोर्ट कौन सा होता है, तो एच डी एम आई पोर्ट की फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, ठीक है, यू एस बी की फुल फॉर्म पूछ सकते हैं। तो इसके साथ आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कंप्यूटर के पोर्ट्स के बारे में कि कंप्यूटर के अंदर ऐसे कौन-कौन से पोर्ट्स होते हैं जिनके बारे में एग्जामिनर हमसे पूछ सकता है। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, पढ़ते रहो, मस्त रहो, व्यस्त रहो और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। और डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारी जो app, app है उसका प्ले स्टोर का लिंक आपको दिया हुआ है, जहां पर आपको कंप्लीट कोर्स इसके बारे में मिल जाएगा। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day.